अब अगर इसी तरह की चीज को हमने PyTorch को यूज करके multiclass classification करनी हो तो क्या करेंगे हम? टेंसरफ्लो में जो हमने किया था मैं आपको अभी दिखाता हूँ। यहाँ पे चेक कीजिएगा, हमने एक काम किया, यहाँ पे रेलू रेलू यूज करने के बाद हमने सिग्मॉइड यूज किया एट द एंड। सिग्मॉइड क्या करता है? Binary classification. Now we are going towards multi class classification. Same वही काम, pandas, torch, neural network, optimizer, train test split and one hot encoder भी मैंने यहाँ पे बुला लिया जस्ट टू शो यू, ताकि आप भूल ना जाएं कि वन हॉट इनकोडर क्या था, कहाँ पे था, क्यों था। बाय द वे इसको यूज करें या ना करें, it's up to you, but usually ये multiclass classification के लिए यूज किया जाता है वन हॉट इनकोडर, और लेबलिंग के लिए या लेबल इनकोडर तब यूज किया जाता है मोस्टली जब बाइनरी क्लास क्लासिफिकेशन हो रही हो। But it's is the point of choice if you want to run this on two classes और multiclass classification. मैंने यहाँ पे टाइटैनिक का डेटा लिया अगेन, और यहाँ पे हमने जो चीज को प्रेडिक्ट करना है that is, uh, here P class, क्योंकि आपको पता है पी क्लास तीन किस्म की थी, फर्स्ट सेकंड थर्ड, राइट, तीन थी ना चीजें, तो मल्टी क्लास दो से ज्यादा चीजों को बोला जाता है। तो मैं यहाँ पे तीन प्रेडिक्ट करने वाला हूँ। सिंपल वही चीज है, हमने यहाँ पे डेटा को प्री प्रोसेस कर लिया, इनकोडिंग कर ली और उसको हमने यहाँ पे बेसिकली हमारे पास जो है सिलेक्ट फीचर्स और टारगेट हमने यहाँ पे कर लिया, ठीक है। यहाँ पे स्केल भी कर लेते हैं इसे, that's the pre processing step. हमने यहाँ पे टेंसर में कन्वर्ट कर दिया, यहाँ पे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट। जो चेंज आई है जनाब आपके पास, यहाँ पे रेल्यू को डायरेक्ट आपने आउटपुट में कर दिया, यानी कि यहाँ पे रेल्यू की जो भी आउटपुट थी वो आपने डायरेक्ट यहाँ पे प्रिंट करवा दिया। रेल्यू के बाद अगली जगह पे आपने कोई भी एक्टिवेशन फंक्शन आउटपुट में नहीं रखा, ठीक है। ये फुली कनेक्टेड लेयर है, either you can make a layer without any activation function, या आप इसको वैसे भी रिमूव कर सकते हैं। So it's up to you, totally up to you, but I mean it's just the question कि आप क्या करना चाहते हैं, ठीक है। And then at the end यहाँ पे आप चेक करें, मॉडल वही सारी चीजें वो हैं, सिर्फ यहाँ पे एक्टिवेशन फंक्शन और वाई को चेंज किया गया है। And at the end you can run this model, और आपके पास एक्यूरेसी हाई भी आ सकती है, कम भी आ सकती है, it's up to you. If you have nice data set तो आपके पास एक्यूरेसी अच्छी खासी आएगी, जैसे मेरे पास अच्छी खासी आ रही है, वन की एक्यूरेसी आ रही है। सो दैट मीन्स कि जो मेरे पास यहाँ पे एक्चुअल है वही प्रेडिक्शन के अंदर आ रहा है। अगर आप गौर करें वन की एक्यूरेसी तो सारी चीजें यहाँ पे सही में प्रेडिक्ट हो रही हैं। This is that's how this simple is. मतलब आपने सिर्फ और सिर्फ ये चीजें समझनी है कि मॉडल को वैल्यूएट कैसे करना है और यहाँ पे ये मॉडल ट्रेन कैसे करना है बनाने के बाद। ये इतना सा जो पंगा है ना वो नया है, बाकी सारा कुछ पुराना है। अगर आप यहाँ पे गौर करें ना, ये मॉडल बनाना पुराना है, अ, नया है, बाकी सारा कुछ पुराना है। एक्यूरेसी का आपको पता है, वो अलग बात है कि यहाँ पे हम टॉर्च के साथ एक्यूरेसी देख रहे हैं। And then now you know कि किस तरीके से artificial neural network यहाँ पे डिजाइन होता है। मीन्स टू से कि मैं टॉर्च में ज़्यादा डेप्थ में इस वजह से नहीं जा रहा बिकॉज टेंसरफ्लो हमने ऑलरेडी बहुत डेप्थ में पढ़ ली है, so I think that's more than enough. अब अगर आप चाहें तो multiclass classification को आप डिफरेंट मॉडल्स पे भी लगा सकते हैं, बाइनरी भी हमने देख ली है। इसके बाद आपकी बात आ, अपनी मर्जी है कि हम मल्टी लेबल क्लासिफिकेशन करना चाहते हैं, but there are many things which you can do, convolutional layer या so on and so forth.